Welcome to my channel glam with Prachi. आप सब कैसे हो? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी मैं रेडी हो गई हूँ। आज है बारहवां दिन, तो जिसको बरहों बोलते हैं, हम लोग की साइड तो बरहों ही बोलते हैं। और आज के दिन मेन होता है ना, जो सोवर बोलते हैं, वो निकलती है, नहान पड़ता है और अच्छे से माँ और बच्चा दोनों लोग नहाते हैं। फिर इसके बाद जो भी होता है पूजा पाठ जो जैसे होता है सब होता है। बट हम लोग तो यहाँ हैं तो यहाँ तो सब कुछ ना काम चलाऊ वाला ही हो रहा है। आ, कुछ रिचुअल्स होते हैं ना जिनको करना ही पड़ता है, आप कहीं भी हो तो हम लोग भी सब काम चलाऊ वाला करे ले रहे हैं। अगर हम कुंडा में होते तो फिर बहुत अच्छे से होता। और ये भी जनाब अभी सो रहे हैं, तो फिर मैं रेडी भी हो गई हूँ, बट बहुत भगम भगाम वाला रेडी हुई हूँ। और मैंने ना आज सीधे पल्ले में साड़ी पहनी है, ये येलो कलर की, क्योंकि जो अच्छा दिन होता है ना उसमें येलो कलर पहनो तो ज़्यादा सही होता है। तो फिर मैंने सोचा चलो थोड़ा सा ये हैवी भी है और इसको ही मैं पहन लेती हूँ। और काफ़ी टाइम हो गया ना ऐसे हैवी टाइप की साड़ियाँ भी नहीं मैंने पहनी थी, तो मुझे लगा आज ख़ास दिन है तो आज पहनना चाहिए ये हैवी वाली साड़ी। और ऐसे ही दुल्हन वाला गेटअप ना काफ़ी दिन बाद मैंने लिया है, अच्छा लग रहा है। तो चलते हैं अभी देखते हैं क्या कैसे होता है, क्योंकि मुझे कुछ भी आइडिया नहीं क्या करना होता है। फर्स्ट टाइम ये है ना, पहला एक्सपीरियंस है तो कुछ नहीं मुझे पता है। तो अभी बाहर चलते हैं और फिर देखते हैं माँ क्या क्या बताती हैं, क्या कैसे। तो मैंने सोचा चलो मैं अपना वीडियो भी लगे हाथ स्टार्ट कर देती हूँ। और टाइम तो बहुत ज़्यादा हो गया है, कितना एक एक बजने वाला है, ज़्यादा टाइम हो गया है, लेकिन क्या कर सकते हैं। पहले हाँ, हमने baby को नहलाया दोनों ने, मैंने और माँ ने, हमने पहली बार ही इतने छोटे से बच्चे को नहलाया है। बट टच वुड सब कुछ अच्छे से हो गया, अच्छे से हमने उसको नहला दिया है। फिर इसके बाद मैंने नहाया और अपने नेल्स वगैरह भी कट करे। तो बस यही सब करते करते ना थोड़ा सा टाइम लग गया है। और अभी हम जा रहे हैं बाहर, देखते हैं क्या कैसे पूजा वाला प्रोसेस होता है। तो माँ बताती जाएंगी तो फिर मैं करती जाऊंगी।
और अभी आप देख सकते हो मैं बाहर आ गई हूँ। तो चौक मैंने पहले ही बना दिया था और बीच में जो गोल गोल दिख रहा है ना वो गाय के गोबर का हम गौर बनाया हुआ है जिसकी पूजा करना है। और आटा काफ़ी <laughs> ज़्यादा ले रखा था तो मुझे लगा चलो थोड़े बहुत मैं और इसको सजा देती हूँ चौक को, क्योंकि बस सिंपल बना करके मैं चली गई थी। फिर मैंने थोड़े बहुत अभी जो इसमें भरा जाता है ना अंदर वो कर देती हूँ। और सूप में भी अनाज ही रखा हुआ है, हाँ चने की दाल है, आटा है, चावल है, यही सब कुछ है। और थाली में पूजा वाला सामान है, तो ज़्यादा कुछ नहीं, जैसे नॉर्मल पूजा करते हैं वैसे ही करना है। लेकिन हाँ वही होता है ना कि अगर आप कभी कोई चीज़ नहीं किए होते हो तो उसमें भी आइडिया नहीं मिलता है कि कैसे करना है।
और अभी मैं अपने कुच्चू को भी बाहर लेकर के आ गई हूँ तो बैठ करके थोड़ा सा कुछ करते हैं मतलब जहाँ पे मैंने पूजा करी है वहाँ पे बच्चे का सर टच कराते हैं, ऐसा मतलब माँ बताई है तो फिर मैं इसको भी लेकर के आ गई हूँ। और वैसे भी हम लोग रोज़ बाहर लेकर के आते हैं, इसको थोड़ा सा ना धूप दिखाते हैं और आज तो इसको नहलाए हैं तो आज धूप और ज़रूरी है। और वैसे भी इस टाइम पर ना ठंडियों में विटामिन डी की बहुत कमी हो जाती है बॉडी में तो बच्चों को धूप ज़रूर दिखाना चाहिए, बट कभी कभी नहीं दिखा पाते हैं क्योंकि जब ज़्यादा तेज़ हवा चलती है ना बाहर तो फिर ऐसा लगता है कि मेन सर्दी से बचाना है। और हाँ वीडियो की बात करूँ तो कुछ भी नहीं मुझे समझ में आ रहा था क्योंकि मैं बिल्कुल पूरी तरीके से अकेले हो गई हूँ। ये भी नहीं है, ऑफिस चले गए हैं और पूजा भी चली गई है तो अभी ना हेल्प करने वाला कोई भी नहीं है। तो बस मैंने किसी तरह से कैमरा सेट कर दिया था कि हाँ थोड़े बहुत जो भी सूट हो जाएगा तो हो जाएगा। और मुझे नहीं पता किस एंगल में कैमरा लग गया था, क्या कैसे है, बस मैंने सेट कर दिया था कि हाँ चलो थोड़े बहुत क्लिप्स आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँगी अच्छा लगेगा आप लोग को भी देख करके। और बाद में मैंने फिर देखा कि हाँ धूप में ना उतना ज़्यादा क्लियरिटी भी नहीं वीडियो में आ रही थी क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा थी ना जहाँ पे मैं पूजा कर रही थी। तो बस अभी मेरी पूजा भी हो गई है और बहुत सिंपल सी थी थोड़ा सा वही गौर में जैसे नॉर्मल पूजा करती है, पानी डाल दो और सिंदूर वगैरह लगा दो, फूल चढ़ा दो, आरती कर दो, ऐसे जो नॉर्मल पूजा करी जाती है वैसे ही करना था। और अभी पूजा भी मेरी हो गई है तो मैं उठ करके आरती इसलिए नहीं कर रही ना क्योंकि अभी बार बार उठने और बैठने में दिक्कत होती है, इस वजह से फिर माँ बोली कि तुम बैठे बैठे ही आरती कर लो। जब होता नहीं है कि जब मजबूरी होती है तो हर तरीके से फिर कर लिया जाता है। और ये आटा की ना गोली है तो इनको सात बार अपने ऊपर घुमा घुमा करके ना चारों तरफ़ फेंकना था। मतलब जितने भी कॉर्नर आपको दिखे सब जगह घुमा घुमा करके फेंकना था। और अभी इन जनाब को भी मैं थोड़ा सा टच करा दूँगी नीचे जहाँ पे मैंने पूजा करी हुई है।
हमारी हो गई है और अभी अब चलते हैं अंदर। तो बहुत छोटी सी ही पूजा थी, एकदम छोटू मोटू वाली पूजा आप बोल सकते हो, कुछ भी नहीं करना था, बस जो गौर हैं और जो एक छोटी सी ना वो थी सुपारी तो उसी की पूजा करनी थी ऐसे चौक बना करके तो मैंने पूजा कर दिया है और ये कुछ ऐसे सीधा टाइप का निकाला गया है। तो मैंने बताया ना कि यहाँ सब कुछ हमने सिर्फ़ काम चलाओ जुगाड़ू टाइप का किया हुआ है पूजा, कुछ ऐसे कोई भी ख़ास नहीं है। तो बस हो गई है पूजा और खाने पीने की बात है तो अभी वो शाम के टाइम पे कढ़ी चावल, रोटी, बड़ा ये सब बन जाएगा। अभी छठी वाले दिन इतना सब कुछ बना ही था और आज ज़्यादा कोई है भी नहीं, सिर्फ हम तीन ही जन हैं, तो बहुत ज़्यादा बनाने का कोई मतलब भी नहीं है। बट हाँ, थोड़ा बहुत कर लेंगे, शुभ कर लेंगे, तो उसके लिए बड़ा, कढ़ी, चावल, रोटी ये सब कुछ बन जाएगा। बट अभी नहीं, क्योंकि ये भी नहीं है ना, ऑफिस चले गए हैं, तो सुबह इनके लिए सब्जी, रोटी, दाल वगैरह सब बना ही था, तो फिर शाम के टाइम ही बनाएंगे, ताकि ये भी जब रहेंगे तो गर्मा गर्म सब लोग खा लेंगे। और वैसे भी पूजा करते करते ही इतना टाइम लग गया है, दो बजने वाला है, और अभी देखते देखते तुरंत टाइम निकल जाएगा, तो फिर रात में ही डिनर में चलेगा। तो चलते हैं अंदर। और ये अभी ना यहाँ पे अपनी दादी के पास ऐसे लेटे हुए हैं, और धूप से ना ऐसे ऐसे आंखें छिन आता है, धूप से इसको बड़ी,
हाँ पलटे लागे तो मार छिनछिनाए लागे।
इसके बाबा बोलते हैं धूप दिखाते जाना, धूप अच्छे से दिखाते जाना, और इन महाशय को धूप से इतनी दिक्कत है कि आंखें ऐसे ऐसे तुरंत करने लगता है। तो चलो अंदर ही चलते हैं। और एक गुलाब खिला हुआ था, मैंने ध्यान नहीं दिया, वरना उसको भी तोड़ करके चढ़ा देती।
उठा बेटा लो।
अभी शाम के साढ़े चार बज रहे हैं और मैं बाहर आई थी, तो मैंने सोचा कल मैंने अपने वीडियो का एंड नहीं किया हुआ था, तो अभी आज मैं अपने वीडियो का एंड भी कर दूंगी और कंटिन्यू करती हूँ, अभी से स्टार्ट करती हूँ एंड। तो देखते हैं क्या कैसे होता है, क्योंकि अभी आजकल ऐसे ही हो रहा है, कुछ भी अस्त व्यस्त सब कुछ चल रहा है जीवन, आप बोल सकते हो। लाइफ ना पूरी चेंज हो रखी है। और मैंने ना बहुत अच्छे से शॉल वगैरह से रैप कर रखा है, क्योंकि ठंडी अभी बहुत अच्छी खासी पड़ने लगी है। पहले तो इतनी ज़्यादा नहीं पड़ रही थी, बट अभी इधर दो चार दिन से ना गलन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और हाथ में मैं लड्डू ले रखी हूँ, तो मैं लड्डू लेने ही बाहर आई थी, और फिर मुझे लगा चलो मैं अपना वीडियो भी स्टार्ट कर देती हूँ। आधा अधूरा सा पड़ा हुआ है। और ये लड्डू ना बहुत सिंपल टाइप है, बहुत ज़्यादा घी वगैरह नहीं है। आपको दिखा दूँ पास से, कुछ इस तरीके से हैं, लेकिन हाँ टेस्टी बहुत बने हैं। तो अभी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मैं ये सब नहीं खाती हूँ, ये आप लोग देख सकते हो, छोटा सा ही साइज़ है लड्डू का, तो इतना ही छोटा सा खाती हूँ एक, वो भी पूरे चौबीस घंटे में। और अभी इनके भी आने का टाइम हो रहा है। आजकल इतना जल्दी अंधेरा हो जाता है ना कि जब ये आते हैं ना तो पूरी की पूरी तरीके से अंधेरा हो जाता है। और कैसी हालत में मैं बैठी हुई हूँ, तो आजकल ना हाल ऐसा ही हो रखा है। और अभी ना पूरी ठंडियों में यही हाल होने वाला है, क्योंकि खुद को भी सर्दी से बचाना है और बच्चे को भी बचाना है ना, तो थोड़ा सा पागलों की तरीके रहना पड़ रहा है बहुत। और सच बताऊँ, कुछ करने का ज़्यादा मन भी नहीं करता है। अभी ठंड बहुत ज़्यादा पड़ने लगी है ना, तो अब कुछ भी करने का मन नहीं करता, मन करता है बस आप ब्लैंकेट के अंदर घुसे रहो। और रहते भी हैं, मैं बिल्कुल भी पानी वाला काम या कुछ भी नहीं करती, सिर्फ नहाने धोने के अलावा, क्योंकि अगर मुझे सर्दी लगेगी तो जाहिर सी बात है बच्चे को जल्दी से सर्दी लग जाएगी। ड्राई फ्रूट गिर गया था निकल करके, वही मैं खाने लगी थी। तो अगर मुझे सर्दी लगेगी तो बच्चे को ज़ाहिर सी बात है बहुत जल्दी लग जाएगी। इस वजह से पानी से ना मैं बहुत दूर रहती हूँ और अभी ना मैं इसको खा ही लेती हूँ क्योंकि ना बात करने के चक्कर में ये सब जगह गिरता चला जा रहा है। खैर टचवुड यहाँ चींटियों वाली इतनी दिक्कत नहीं है, वरना अपने साइड तो ऐसा ना कि थोड़ा सा भी कुछ खाने पीने का सामान गिरा तो तुरंत चींटियाँ आ जाती हैं। और मेरी आँखें देखो कैसी हो रखी हैं, नींद ना पूरी होने की वजह से। तो नींद वाला ऐसा सीन है ना कि हर घंटे, दो घंटे में ऐसे टाइम निकाल करके सोना पड़ता है कि हाँ चलो जब वो सो रहा है तब मैं भी सो लूँ। बट वो वही होता है ना कि जितने टाइम तक वो सो रहा है ऐसा तो पॉसिबल है नहीं कि मैं भी सोती रहूँ। तो मुझे ना बीच बीच में जैसे सुबह अगर सात आठ बजे सो गया तो फिर मैं भी लगे हाथ सो लेती हूँ दस या ग्यारह बजे तक, फिर उठ जाती हूँ। फिर दोपहर में दो तीन बजे अगर सोना हुआ तो घंटे डेढ़ घंटे की नींद ले लेती हूँ। ऐसे ऐसे ना टूटी फूटी वाली नींद हो रही है। तो ये जो टूटी फूटी वाली नींद होती है ना, ये कोई नींद नहीं होती है, बस काम चलाना होता है कि हाँ बीमार होने से अच्छा है कि आप थोड़े बहुत सो तो काम चल जाए आपका, वरना जो रात वाली नींद होती है ना उसकी बात ही अलग होती है। और मेरा गला भी आप देख सकते हो कैसी आवाज़ निकल रही है ना, ऐसा लग रहा है जैसे मुझे जुकाम हो रखी हो। तो ये सब कुछ नींद ना पूरी होने की वजह से है, क्योंकि रात वाली नींद जब तक आपको नहीं मिलती है ना तो आप दोपहर में कितना भी सो लो बीमारों वाली फील ही आती है। और अभी मेरी, मेरा फेस और मेरी आवाज़ से आप लोग को लग ही रहा होगा कि मैं बीमार हूँ, तो बीमार मैं बिल्कुल भी नहीं।